हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल ask board में। आज की इस वीडियो में देखिए हम लोग bihar board इंटर परीक्षा के लिए देखिए यहाँ पे बायोलॉजी यानी जीव विज्ञान का काफ़ी महत्वपूर्ण देखिए यहाँ पे Chapter-2 का सभी Objective Question बताएंगे जो आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो आपको एक भी प्रश्न को स्किप नहीं करना है, वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखना है और इसमें से जो प्रश्न याद ना हो उसे आप लोग क्या कीजिएगा बाबू, आप लोग याद जरूर कीजिएगा, उसे आप लोग याद जरूर कीजिएगा। और देखिए चैप्टर 1 का हम और 2 का पीडीएफ डाल चुके हैं, अगर आप लोग डाउनलोड नहीं किए हैं तो क्लास ख़त्म कीजिए, उसके बाद जाके आप लोग डाउनलोड कर लीजिए। और जिनको नहीं करने आता है हम वीडियो के लास्ट में बता देंगे कि आप लोग कहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं और आप लोग कहाँ से ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हैं। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए और आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर दीजिए और जो बेल आइकन होता है उसको दबा के आप लोग ऑल पे कर लीजिए ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। देखिए आप लोग नोटिफिकेशन को जब तक ऑल पे नहीं करेंगे तब तक आपके पास क्लास का लिंक नहीं जाएगा। तो आप लोग क्या कीजिए यहाँ पे ऑल पे कर जरूर कीजिएगा। और देखिए वीडियो को लाइक नहीं किए तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और देखिए व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, आप लोग अभी तक व्हाट्सअप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो आप लोग इस पर मैसेज कीजिए और बोलिए कि सर हमको ग्रुप में जुड़ना है, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। तो चलिए यहाँ पे शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। पहला नंबर प्रश्न है देखिए यहाँ पे कि हवा के द्वारा परागित होने वाले फूलों को कहते हैं। देखिए यहाँ पे हवा के द्वारा पूछा है, यहाँ पे हवा के द्वारा परागित होने वाले फूलों को क्या कहते हैं बाबू, वायु परागित कहते हैं। इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही जवाब होगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। और देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न है 2 नंबर की नारियल में तरल एवं गुद्देदार पदार्थ होते हैं। यहाँ पे देखिए आपसे पूछा गया है कि नारियल में आपसे क्या पूछा है, तरल एवं गुद्देदार पदार्थ क्या होते हैं बाबू, तो वो भ्रूणपोष होते हैं। इसे आपको याद रखना है, सभी बच्चे इसको याद रखेंगे। सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, 100% बाबू सही हो जाएगा। और ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो ये प्रश्न आप लोग जरूर याद कीजिएगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। और देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न है 3 नंबर। और 3 नंबर प्रश्न है देखिए यहाँ पे कि पुष्पी पौधों में भ्रूणपोष में कितने गुणसूत्र होते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है 2023 के लिए और ये प्रश्न आप लोग याद जरूर कीजिएगा क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए आपसे पूछा गया है कि पुष्पी पौधों में, देखिए यहाँ पे पुष्पी पौधों में भ्रूणपोष में कितने गुणसूत्र होते हैं, तो बाबू कितने होते हैं, तो 3n होते हैं। सभी बच्चे इसको याद कर लेंगे। यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, 100% एकदम राइट हो जाएगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। और देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न है 4 नंबर। और देखिए 4 नंबर प्रश्न है कि युग्मक बनाने की क्रिया को क्या कहते हैं। जल्दी जल्दी आप लोग जवाब दे दीजिए, देखते हैं कौन सा बच्चा सबसे पहले जवाब देता है।
आपको देखिए क्या बताना है कि युग्मक बनाने की क्रिया को पूछा है। तो देखिए युग्मक बनाने की क्रिया को क्या कहेंगे, तो युग्मक जनन कहेंगे। बहुत ही बढ़िया जवाब, सभी बच्चे सही जवाब दे रहे हैं। देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन क्या होगा बाबू, बिल्कुल ही सही जवाब होगा, यानी हंड्रेड परसेंट इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। और देखिए ये प्रश्न में बहुत सारे बच्चे, यानी देखिए यहाँ पे नाइन्टी परसेंट बच्चे क्या होते हैं, कंफ्यूज हो हो जाते हैं। ये ऐसा ही प्रश्न है कि बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो भी जाएंगे। देखिए यहाँ पे पाँच नंबर प्रश्न है कि हाइड्रिला में रंध्र कहाँ पाए जाते हैं। देखिए आपसे पूछा गया है कि हाइड्रिला में रंध्र कहाँ पाए जाते हैं, पत्तियों पर कि तने पर कि दोनों पर कि इनमें से कोई नहीं। चलिए फटाफट पहले आप जवाब दे दीजिए, उसके बाद हम इसका कन्फ्यूजन दूर करते हैं। आप लोग बता दीजिए कि हाइड्रिला में रंध्र कहाँ पाए जाते हैं। देखिए यहाँ पे तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इनमें से कहीं नहीं, ना पत्ती पे पाया जाता है ना तने पे पाया जाता है, कहीं पे नहीं पाया जाता है बाबू। क्यों नहीं पाया जाता है कि देखिए हाइड्रिला क्या होता है, एक जलीय पौधा होता है, इसमें रंध्र पाया ही नहीं जाता है। क्या होता है बाबू, हाइड्रिला एक जलीय पौधा जलीय पौधा होता है। आप लोग ध्यान दीजिए, हाइड्रिला क्या है, एक जलीय पौधा है और उसमें रंध्र पाया ही नहीं जाता है। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, यहाँ पे देखिए डी ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल ही सही जवाब होगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। और देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न है छः नंबर, छः नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन कीटभक्षी पौधा। ये प्रश्न हम पढ़ा चुके हैं तो आप लोग को याद होगा। और ये प्रश्न देखिए 2015 में पूछा गया था और आगे भी पूछा गया था, तो ये प्रश्न आप लोग याद जरूर कीजिएगा। देखिए आपसे पूछा गया है कि निम्न में से कौन कीट भक्षी पौधा है, तो देखिए यहाँ पे ड्रोसेरा भी है, नेफेंथिस भी है। यहाँ पे देखिए सी ऑप्शन क्या है, ए और बी दोनों है। यहाँ पे देखिए सी ऑप्शन क्या हो जाएगा बाबू, बिल्कुल ही सही जवाब होगा, हंड्रेड परसेंट इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। और देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न है सात नंबर, और सात नंबर प्रश्न है कि दोहरा निषेचन में भाग लेने वाले कुल केंद्रक की संख्या होती है। देखिए यहाँ पे दोहरा पूछा है आपसे, इसी बात का आपको ध्यान देना है। देखिए आपसे पूछा गया है कि दोहरा निषेचन में भाग लेने वाले कुल केंद्र की संख्या कितनी होती है बाबू, सभी बच्चे ध्यान देंगे पाँच होती है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं यहाँ पे चार पे टिक करके आ जाते हैं, जो कि एकदम गलत जवाब है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, पाँच हो जाएगा। यहाँ पे देखिए डी ऑप्शन क्या होगा, हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे आठ नंबर। चलिए यहाँ पे देखिए आठ नंबर प्रश्न है, देखिए कि आधुनिक भ्रूण विज्ञान के जनक है। बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है और ऐसे ही प्रश्न आपके फाइनल board परीक्षा में रहेगा। आपको देखिए क्या बताना है कि आधुनिक भ्रूण विज्ञान के जनक किसे कहते हैं, तो देखिए वान बेयर को कहते हैं। किसे बाबू, वान बेयर को कहते हैं, इसे आपको याद रखना है। और देखिए कहीं कहीं क्या दिया रहता है तो वन वार दिया रहता है। यहाँ पे देखिए वन वार दिया रहता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। यहाँ पे देखिए कभी कभी क्या दिया रहता है तो देखिए वन वार भी दिया रहता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। यहाँ पे देखिए आधुनिक भ्रूण विज्ञान का जनक कौन है, तो वॉन बियर भी है और वॉन वार उनको कहा भी जाता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे।
देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या है बाबू, नौ नंबर। देखिए नौ नंबर प्रश्न है कि एंडोस्पर्म द्वारा किसे पोषण दिया जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और बहुत एकदम लाजवाब प्रश्न है। देखिए आपको बताना है कि एंडोस्पर्म द्वारा किसे पोषण दिया जाता है। देखिए यहाँ पे बीज को दिया जाता है कि फल को दिया जाता है कि एंडोस्पर्म को दिया जाता है कि भ्रूण को दिया जाता है। और ये क्वेश्चन बैंक का सवाल है क्योंकि ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा बार पूछा गया है। चलिए आप लोग बता दीजिए कि एंडोस्पर्म द्वारा किसे पोषण दिया जाता है। सभी बच्चे ध्यान देंगे, भ्रूण को दिया जाता है। एंडोस्पर्म द्वारा किसे पोषण दिया जाता है, भ्रूण को दिया जाता है। यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट सही होगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। और देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न है दस नंबर। और देखिए यहाँ पे दस नंबर प्रश्न है कि अंड समुच्चय बना होता है। यहाँ पे देखिए आपको बताना है कि अंड समुच्चय बना होता है, कैसे बना होता है बाबू, अंड कोशिका में कि सहायक कोशिका में। फटाफट आप लोग जवाब दे दीजिए कि अंड कोशिका बना होता है यानी अंड समुच्चय बना होता है तो बाबू सहायक कोशिका का बना होता है। अंड समुच्चय कभी भी बाबू यहाँ पे अंड कोशिका का नहीं बना होता है, सहायक कोशिका का बना होता है। सभी बच्चे यहाँ पे बी ऑप्शन क्या करेंगे, सही करेंगे। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि अंड कोशिका पे मार के टिक चले आते हैं, जो कि गलत है। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या है, पानी द्वारा परागित कण। यहाँ पे देखिए हवा द्वारा उसमें था, इसमें पूछा है पानी द्वारा परागित कण को कहते हैं तो जल परागण कहते हैं। एकदम आसान प्रश्न है, इसे सब बच्चे याद कर लेंगे। देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही जवाब होगा। चैप्टर वन का और टू का पीडीएफ डाल चुके हैं, जाके आप लोग डाउनलोड जरूर कीजिएगा। और जिनको नहीं आता है हम लास्ट में आपको ज़रूर बताएंगे कि आप लोग कहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और जो भी बच्चे यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और देखिए यहाँ, यहाँ पे मेरा व्हाट्सअप नंबर लिखा है, आप लोग इस पे मैसेज करके बोलिए कि सर हमको ग्रुप में जुड़ना है, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। तो चलिए यहाँ पे शुरू, यहाँ पे देखिए आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न से। देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या है बाबू, बारह नंबर। देखिए यहाँ पे बारह नंबर प्रश्न क्या है कि पराग को संबंधित होता है। यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इसमें देखिए बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। यहाँ पे देखिए पराग को संबंधित होता है तो बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, यहाँ पे पराग कण के निर्माण सेना से मार के आते हैं या पराग कण के विकास पे मार के चले आते हैं ठीक, लेकिन ठीक, लेकिन देखिए यहाँ पे क्या होगा, पराग को संबंधित होता है किससे होता है, तो पुष्प कलिका के खोलने से होता है। देखिए यहाँ पे सभी बच्चे ध्यान देंगे, परागकण किससे संबंधित होता है, तो पुष्प कलिका को खोलने से संबंधित होता है। यहाँ पे देखिए सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। और देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न है तेरह नंबर। और देखिए यहाँ पे तेरह नंबर प्रश्न है कि परागकण होते हैं। यहाँ पे देखिए अगुणित होते हैं कि द्विगुणित कि त्रिगुणित कि चतुर्थ गुणित। यहाँ पे आपको बताना है कि परागकण होते हैं। तो देखिए बाबू परागकण क्या होते हैं, यहाँ पे सभी बच्चे यहाँ पे ध्यान देंगे और इस प्रश्न को याद कर लेंगे। अगुणित होते हैं। यहाँ पे देखिए ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही जवाब होगा, यानी हंड्रेड परसेंट क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। और देखिए यहाँ पे अगला नंबर प्रश्न क्या है, चौदह नंबर। और ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पे चौदह नंबर प्रश्न है कि मक्का में प्रोटीन युक्त एंडोस्पर्म को कहते हैं। यहाँ पे देखिए मक्का में प्रोटीन युक्त एंडोस्पर्म को क्या कहेंगे बाबू, तो एल्यूरिन भित्ति कहेंगे। यहाँ पे सभी बच्चे इसको याद कर लेंगे। देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। देखिए मक्का में प्रोटीन युक्त एंडोस्पर्म को क्या कहेंगे, तो एल्यूरिन भित्ति कहेंगे। सभी बच्चे याद कर लेंगे, डी ऑप्शन पे सही टिक करके आएंगे। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न है पंद्रह नंबर, और देखिए यहाँ पे पंद्रह नंबर प्रश्न क्या है कि एक अर्धसूत्री कोशिका विभाजन से किस कितने नर युग्मक बनते हैं। यहाँ पे देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, और ये देखिए 2015-16 में शायद पूछा गया है ये प्रश्न। देखिए आपसे क्या पूछा गया है कि एक अर्धसूत्री कोशिका विभाजन से कितने नर युग्मक, देखिए यहाँ पे नर युग्मक पूछा है तो इसे आपको ध्यान देना है कि नर युग्मक बनते हैं तो बाबू कितने बनते हैं। सभी बच्चे इसको ध्यान से देखेंगे और सही जवाब देंगे। यहाँ पे देखिए चार बनते हैं। देखिए एक अर्धसूत्री कोशिका विभाजन से कितने नर युग्मक बनेंगे, चार बनेंगे। यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही जवाब होगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे, और देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या है बाबू, सोलह नंबर। और देखिए सोलह नंबर प्रश्न क्या है, पुंकेसर कितने भागों में बटा होता है। चलिए आप लोग ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वीवीआई प्रश्न है, तो इसका जवाब आप लोग दे दीजिए। देखते हैं कौन सा बच्चा सबसे पहले जवाब देता है और सबसे सही जवाब देता है। आपको बताना है कि पुंकेसर कितने भागों में बटा होता है। चलिए आप लोग बता दीजिए पुंकेसर कितने भागों में बटा होता है। चलिए यहाँ पे बहुत बढ़िया, पुंकेसर दो भागों में बटा होता है, सही जवाब यहाँ पे देखिए बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही जवाब होगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे, और देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न है सत्रह नंबर। और देखिए सत्रह नंबर प्रश्न है कि पुष्प के नर जनन अंग को कहते हैं। यहाँ पे देखिए पुष्प का नर जनन अंग पूछा है, बहुत ही बढ़िया, एकदम बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है। और 2016 में देखिए एक ये प्रश्न है, यहाँ पे देखिए आपसे पूछा गया है नर जनन अंग या मादा जनन अंग। देखिए यहाँ पे दोनों में से एक प्रश्न आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में जरूर रहेगा, तो दोनों को आप लोग जरूर याद कीजिएगा। देखिए यहाँ पे आपसे क्या पूछा गया है कि पुष्प के नर जनन अंग को कहते हैं, तो देखिए पुमंग कहते हैं। यहाँ पे देखिए नर जनन अंग को हम क्या कहेंगे, पुमंग कहेंगे। सभी बच्चे इसको याद रखेंगे। यहाँ पे देखिए बी ऑप्शन क्या होगा, हंड्रेड परसेंट बाबू सही हो जाएगा। पुष्प के नर जनन अंग को हम क्या कहेंगे, पुमंग कहेंगे। यहाँ पे सभी बच्चे बी ऑप्शन को सही करेंगे। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न है अठारह नंबर, और देखिए अठारह नंबर प्रश्न है कि पुष्प के मादा जनन अंग को कहते हैं। यहाँ पे देखिए पुष्प का मादा जनन अंग पूछा है बाबू आपसे, आप लोग बताइए इसका कि पुष्प का मादा जनन अंग क्या होता है। यहाँ पे सभी बच्चे ध्यान देंगे, यहाँ पे सभी बच्चे, तो देखिए जयांग कहते हैं। पुष्प के मादा जनन अंग को क्या कहेंगे बाबू, जयांग कहेंगे। यहाँ पे देखिए ए ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल ही सही जवाब होगा। और जो दो प्रश्न हम बताए हैं बाबू उसको तो हर हालत में आप लोग याद कर लीजिएगा, क्योंकि एक नंबर तो आपका रखा हुआ है, दोनों में से एक प्रश्न जरूर रहेगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे, और देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या है, उन्नीस नंबर। और देखिए उन्नीस नंबर प्रश्न है कि निम्न में से किसमें जल परागण होता है। यहाँ पे देखिए आपसे पूछा गया है कि निम्न में से किसमें जल परागण होता है। यहाँ पे जलकुंभी में होता है कि कमल में होता है कि हाइड्रिला में होता है कि बी और सी दोनों में होता है। आप लोग बी और सी दोनों ऐसा देख के आप लोग टिक मत कर दीजिएगा दोनों पे।
अगर आपको एग्जाम में ऐसा दिखे तो आप लोग क्या करते हैं कि फटाफट इसी पे टिक मार देते हैं, जो कि एकदम गलत होता है बाबू। आपको पहले सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ना चाहिए। आपसे देखिए पूछा क्या गया है कि निम्न में से किस में जल परागण होता है। तो देखिए बाबू हाइड्रिला में जल परागण होता है। किस में होता है जल परागण? हाइड्रिला में होता है। सभी बच्चे इसको याद रखेंगे। सी ऑप्शन क्या हो जाएगा? बिल्कुल ही सही जवाब होगा। जल परागण पूछा है तो हाइड्रिला आंसर होगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। और देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न है बीस नंबर। और देखिए बीस नंबर प्रश्न है कि भ्रूणपोष की सेंट्रल कोशिकाएं होती हैं। यहाँ पे देखिए यहाँ यहाँ पे फिर से हम क्वेश्चन को पढ़ते हैं। देखिए क्या बोला है, भ्रूणपोष की यहाँ पे देखिए भ्रूणकोष की सेंट्रल कोशिकाएं होती है तो द्वितीय केंद्रक होती है बाबू। सभी बच्चे इसको याद कर लेंगे। देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल ही सही जवाब हो जाएगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। और देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या है, इक्कीस नंबर। और देखिए इक्कीस नंबर प्रश्न है कि स्तनधारी के शुक्राणु के मध्य भाग में क्या पाया जाता है। यहाँ पे देखिए आपको बताना है कि स्तनधारी के शुक्राणु के मध्य भाग में, देखिए शुक्राणु के मध्य भाग में पूछा है कि मध्य भाग में क्या पाया जाता है। ये प्रश्न हम आपको बताए थे। तो देखिए बाबू क्या पाया जाता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है। सभी बच्चे इसको याद रखेंगे। यहाँ पे देखिए सी ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल ही सही जवाब होगा, यानी हंड्रेड परसेंट इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। और देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न है बाईस नंबर। और देखिए बाईस नंबर प्रश्न है कि भूमि फलनी फल कौन है। यहाँ पे देखिए भूमि फलनी फल पूछा है। यहाँ पे देखिए आलू भी है, मूंगफली भी है, प्याज भी है, अदरक भी है। तो आलू तो फल नहीं है, यहाँ पे प्याज भी फल नहीं है, अदरक भी फल नहीं है, लेकिन मूंगफली क्या होता है बाबू, भूमि फलनी फल होता है। ये आलू की तरह ही यहाँ पे होता है। आप लोग कभी यूट्यूब पे सर्च मार के देखिएगा कि मूंगफली कैसे होता है, तो आपको समझ में आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल ही सही जवाब होगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। और देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न है तेईस नंबर। और तेईस नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए कि निम्न में से किस पादप में बीज तो बनता है लेकिन पुष्प नहीं बनता है। चलिए बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है। देखिए आपसे पूछा गया है कि निम्न में से किस पादप में बीज तो बनेगा लेकिन यहाँ पे क्या होगा, पुष्प नहीं होगा। आप लोग बता सकते हैं बाबू, मक्का में भी क्या होता है, बीज होता है यहाँ पे और पुष्प भी होता है। यहाँ पे पहले पुष्प होता है उसके बाद बीज होता है। पुदीना में भी होता है, पीपल में भी होता है बाबू, लेकिन क्या होता है चिड़ में क्या होता है बाबू, चिड़ में क्या होगा, बीज तो होगा लेकिन क्या होगा, इसका पुष्प नहीं होगा। यहाँ पे सभी बच्चे इसको याद रखेंगे। डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट सही होगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। और देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न है चौबीस नंबर। और देखिए चौबीस नंबर प्रश्न क्या है, चौबीस नंबर प्रश्न है देखिए यहाँ पे कि परागण हरे नहीं होता, हरा नहीं होता है क्यों। यहाँ पे देखिए आपको बना बताना है कि परागकण हरा नहीं होता है क्यों। फटाफट आप लोग जवाब दे दीजिए इसका, देखते हैं किसको जवाब यहाँ पे सही आता है, किसका जवाब सही आता है। जल्दी जल्दी आप लोग जवाब दे दीजिए।
देखिए आपसे पूछा क्या गया है कि परागकण हरा नहीं होता है, क्यों? क्योंकि इसमें क्या होता है बाबू, हरित लवक नहीं होता है। परागकण हरा नहीं होता है क्योंकि इसमें क्या होता है, हरित लवक नहीं होता है। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे देखिए ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही जवाब होगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। और देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न है 25 नंबर। और देखिए 25 नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में जलीय घास कौन सी है। यहाँ पे देखिए जलीय घास पूछा है यहाँ पे कि निम्नलिखित में जलीय घास कौन सी है यहाँ पे। तो देखिए जलीय घास इसमें से कौन सी है, तो हाइड्रिला है। सभी बच्चे इसको याद रखेंगे। यहाँ पे देखिए बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट बाबू सही हो जाएगा और सभी बच्चे इसको सही करेंगे। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। और देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न क्या है, 26 नंबर। और ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा के लिए। चलिए यहाँ पे 26 नंबर प्रश्न क्या पूछा है, देखिए कि मनुष्य की प्राथमिक शुक्राणु कोशिका में, देखिए यहाँ पे आपसे ये बात को आपको ध्यान में रखना है। आपसे क्या पूछा गया है, मनुष्य की प्राथमिक शुक्राणु कोशिका में देखिए यहाँ पे ओटोमोस की संख्या पूछा है। यहाँ पे ओटोमोस की, देखिए प्राथमिक शुक्राणु शुक्राणु कोशिका में ओटोमोस की संख्या कितनी हो जाएगी बाबू, यहाँ पे चौवालीस होगा। आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये 2023 में पूछा जा सकता है और ये प्रश्न आप लोग बाबू याद जरूर कीजिएगा। देखिए पूछा गया है मनुष्य के प्राथमिक शुक्राणु कोशिका में ओटोमोस की संख्या कितनी होती है, चौवालीस होती है। सभी बच्चे इसको याद रखेंगे, ना कि छियालीस होगी। आप लोग छियालीस पे टिक करके मत आइएगा, इसे आप लोग याद रखिएगा। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न पे। और देखिए यहाँ पे अगला नंबर प्रश्न क्या है, सत्ताईस नंबर की मक्का में प्रोटीन युक्त, देखिए पढ़ा चुके हैं, अभी पढ़ाए हैं, फिर से लिख दिए, एंडोस्पर्म को कहते हैं तो एल्यूरिन भित्ति कहते हैं। यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही जवाब होगा। देखिए Chapter-2 का देखिए सत्ताईस vvi objective प्रश्न बता दिए हैं जो आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में आएगा। यानी देखिए इसमें से एक भी प्रश्न ऐसा नहीं होगा कि नहीं आएगा। यहाँ पे आपको ये ध्यान देना है कि 27 प्रश्न में से ही आएगा आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में। जितना भी Chapter-2 से आपसे क्वेश्चन किया जाएगा ये 27 ऑब्जेक्टिव प्रश्न में से ही आएगा, तो आप लोग इसको याद जरूर कीजिएगा। और देखिए एक भी प्रश्न याद ना हो उसे आप लोग जरूर याद कीजिएगा क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए जिनको ये कि यहाँ पे पीडीएफ डाउनलोड करने नहीं आता है तो हम चैप्टर 1 और 2 का पीडीएफ डाल चुके हैं। जिनको नहीं करने आता है चलिए अब हम आपको बताते हैं कि आप लोग कैसे उसको डाउनलोड कर सकते हैं और आप लोग कैसे पीडीएफ और नोट्स डाउनलोड करके यहाँ पे अपनी तैयारी को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं और आप लोग कैसे ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हैं। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने गूगल को ओपन करना है। आपके फ़ोन में गूगल होता है, आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने गूगल को ओपन करना है। और देखिए यहाँ पे सर्च बार दिखेगा, इसमें लिखना है आपको ask board, सिंपल सा ए एस के, और देखिए यहाँ पे बी ओ ए आर डी, देखिए यहाँ पे ask board लिख के आपको सिंपली सर्च कर देना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे ऐसा पेज खुल के ओपन आएगा। और देखिए यहाँ पे देखिए क्या लिखा है बाबू आपसे, यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, ask board होम। यहाँ पे सभी बच्चे ध्यान देंगे, लिखा है ask board होम। आपको इसी पे एक बार क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप इस पे एक बार क्लिक करेंगे देखिए ऐसा पेज खुल के ओपन हो जाएगा। आप लोग यहाँ पे ध्यान दीजिए, ऐसा पेज खुलेगा यहाँ पे आपके फ़ोन में। देखिए ऐसा ही पेज खुलेगा आपके फ़ोन में। और देखिए यहाँ पे ऐड दिखेगा।
हर जगह कहीं भी ऐड दिख सकता है बाबू। तो आप लोग एक बार क्या कीजिएगा, ऐसे ऐड दिखेगा यहाँ पे, जैसे प्रचार होता है ये ऐड दिखेगा, इस पर एक बार आप लोग क्लिक करके बैक आ जाइएगा। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले बताते हैं कि जो बायोलॉजी का यहाँ पे 12 बजे से क्लास चल रहा है उसका आप लोग पीडीएफ कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए उसको डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपली नीचे आना पड़ेगा, हर बार की तरह आपको सबसे नीचे आना पड़ेगा। यहाँ पे लिखा है देखिए यहाँ पे एजुकेशन, यहाँ पे लिखा है यहाँ से करें पीडीएफ डाउनलोड। तो आपको क्या करना है, इसी पे क्लिक करना है, सबसे ऊपर वाले पे। ऊपर वाले पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली नीचे आते जाना है। नीचे आएंगे, नीचे आएंगे, आराम से नीचे आएंगे बाबू, सभी बच्चों को नीचे आना है। और देखिए यहाँ पे और भी नीचे आना है, यहाँ पे नहीं, अब और भी नीचे आना है आपको। और देखिए यहाँ पे लिखा है यहाँ से करें जीव विज्ञान ऑल चैप्टर पीडीएफ डाउनलोड। यहाँ पे देखिए ध्यान से लिखा है यहाँ से करें जीव विज्ञान ऑल चैप्टर पीडीएफ डाउनलोड। यहाँ पे देखिए चैप्टर वन लिखा है, आप लोग अगर चैप्टर वन का नहीं डाउनलोड किए हैं, कल क्लास हुआ था, आप लोग सिंपली इस पर एक बार क्लिक कीजिए। देखिए यहाँ पे आपका यहाँ पे पीडीएफ खुलेगा। देखिए यहाँ पे ये आपका पीडीएफ खुल रहा है। देखिए यहाँ पे ये पीडीएफ खुल गया, तो आके इसको डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद चलिए हम बताते हैं कि Chapter-2 अभी पढ़ाई हुआ है, उसका आके यहाँ पे एक बार क्लिक कीजिए और इसको डाउनलोड कर लीजिए। तो जब भी बायोलॉजी का क्लास हो आइए आप लोग यहीं से डाउनलोड कीजिए। और शाम का क्लास होगा यहाँ पे केमिस्ट्री का, तो देखिए यहाँ पे केमिस्ट्री का ऑब्जेक्टिव डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, इस पर क्लिक करके आप लोग यहाँ से उसको सात बजे यहाँ पे छः सात बजे आके डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये तो आपको समझ में आ गया कि आप लोग पीडीएफ और नोट्स कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए बताते हैं आप लोग ऑनलाइन टेस्ट कैसे दे सकते हैं। आपको सिंपली टेस्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे ऐसा एक पेज खुल के ओपन आएगा। तो आपको यहाँ पे देखिए बंद नहीं करना है, इसको यहाँ पे खोले लिखा है, खोल देना है एक बार। देखिए जैसे हम खोल रहे हैं, खोल के आपको क्या करना है, यहाँ पे फिर बैक चले आना है। सबसे पहले ये कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए टेस्ट लिखा है, टेस्ट पे आप लोग एक बार क्लिक कीजिए। देखिए यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे ऐसा खुलेगा। और देखिए यहाँ पे लिखा है class 12 भौतिक विज्ञान का लाइव टेस्ट, आपको इसी पे एक बार क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस पे एक बार क्लिक करेंगे देखिए ऐसा पेज खुल के ओपन होगा और देखिए यहाँ पे ऐसा पेज खुलेगा। तो आपको क्या करना है, सिंपली स्टार्ट पे क्लिक करके आपको यहाँ से दे देना है टेस्ट। तो उम्मीद है कि आपको ये सब बातें समझ में आ गई होगी। अगर आ गई हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और ये वीडियो अपने दोस्तों के पास शेयर कर जरूर कीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे मिलते हैं हम अगले क्लास में छः बजे लाइव क्लास में। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। आप लोग अपना ध्यान रखिए और मन लगा के पढ़ाई कीजिए।